बहुत-बहुत स्वागत है आपका जणीत आवाज में मैं हूँ आपके साथ पूजा और आज यहां दिल्ली उनिवस्टी में छात्रों ने प्रदर्शन किया है वो इसको लेकर किया है कि लगाता शिलिंका में जो हालात बन रहे हैं उसको लेकर कि यहां पर छात्र मौजूद हुए और सोचिए यहां पर डिटेंड करने की नौबत आ गई थी इसलिए जल्दी से यह प्रोटेस्ट खतम भी करना पड़ा लेकिन अभी हमारे साथ कुछ लोग है क्या रामेशाब का मैं नम भी मैं कुछ मुद्धा हुआ है श्री लंका में जो आज फिर से मुद्धों को बीया रिकर यहां पर दर्शन किया जाना था क्या तस लनका में वहां की जो सरकार है उसके बरबरता एक्रस्वाब माइब किसरकार लगतार कोसिस कर रहे है कि जो जनता गैर कानुनी तरीके से जो सरकार चुनी गई है जो परढ़ान मंतिय fa राश्रपती चुना गया सूना कर fortune कर रहा हुआ को दबाने कोशिश्amar कर रहे हैं थाना तो इसके लिए हमें जानना जुरूर है कि यह किया क्यों जा रहा है हम जानते हैं कि पिछले 75 दिनों में वहां जिस तरह से आंदोला ने खड़ा हुआ जो जनता रागलिया मुव्मेंट वहां पर खड़ा हुआ वह दिखा रहा था कि सिलंकन जो अवाम थी सिलंका की जनता थ जो बहुत लिमिटेड जो बहुत ही छोटा हिस्सा था उसके पास बहुत ही जादा पूरे सिरलंका की संपत्ती ती जिसके कारण यह हुआ कि एक बड़ी संख्या वहां पर भूखे और बिना किसी अच्छी स्थिति के कारण जीने को मजबूर थी जब यह क्राइस ज्यादा क्राइसिस हो गया कि वहां के राश्पती इसको हेंडल नहीं कर पाए समाल नहीं पाए तो उन्हें मजबूरन उनको भागना पड़ा वहां से और यह भयावा इस्तीती थी बहुत खतरनाक इस्तीती थी जो दिखाता है कि वहां की सरकार पूरी तरह से जनता की मांगों को ल भागना पड़ा अब इसके बाद क्या होता है इसके बाद वहां के एक परधान मंत्री को चुना जाता है यह सारा शांती बहाल करने के लिए और वो परधान मंत्री जो है पूरे ऑपोजीशन पार्टी के एक मात्र लीडर थे पारलेमेंट में इस पे गौर करने वाली बात इसका मतलब कि जनता का पारलेमेंट में वहां के संसद में वहां के रप्रजेंटेटिव में एंपी में पूरा विश्वास खतम हो चुगा था किया क्या जाता है उनकी आवाज सुनने की जगह पे आई-एम-एफ और देश के जो बड़े-बड़े पूंजी पती थे और द उनको 2020 में इस सिरलंका की जनता ने नकार दिया था बुरी तरह से चुना वहा रहे थे और बड़ी बेशर्मी है या इसको बेशर्मी का है या वहां के पारलेमेंट और लोगतंत्र का खोखला पन का है कि एक ऐसे विक्ति को परधान मंतरी के पोश्ट पे बिठाया जाता है जो लेजिटिमेसी खो चुका है और यहीं नहीं वहां के सिरलंका के राश्पती को चुन रहे हैं यानि एक लेजिटिमेट पारलेमेंट लेजिटिमेट एमपी एक राश्पती को चुन रहे हैं जो देश चला रहा है और अब क्या हो रहा है वहां के जनता की मांगे नहीं पूरी की जा रही है तो उनकी मांगों को आवाजों को दबाने के लिए पीटीए जैसे कानून लाए जा रहे हैं उनको जेल में भरा जा रहा है ताकि वो जो सुर्शनकारी सरकार है उसके अगेंस कुछ ना बोल पाए उसको लेकर वहां पे हो रहा है लेकिन आप लोग यहां पर आवाजें बुलंद कर रहे हैं अखिर क्यों हम उनका समर्थन करते हैं कि जनता का आंदोलन चल रहा था यहां से हम सोली डारीटी दे रहे हैं और दुनिया में जगह जगह आंदोलन चलते हैं यहां से सब लोग अपनी देते हैं और इसमें कोई गलत बात नहीं है आम संकट नहीं जग हैं किया यहां पे लोग भूके नहीं मरह रहे हैं कि यहां पर लोग बीनालाज के नहीं मरहा है यहां पूरी संभावना है इसकी जिस तरह से सरकारी संपतë को बेंच बेंच के पुण्जी पतियों को मुनाफ़ा पहुंचा आया जा रहा है मregation उस तौर पर टीचर सब रोट पे हैं परदर्शन कर रहे हैं उनके लिए नहीं मिल रहा है मजदूर आंदोलन कर रहे हैं चात्र अभी कुछ समय पहले अगनीवीर को ले करके चात्रों ने बड़ा आंदोलन किया अलग अलग एक्जाम जब कैंसिल कर दिये जाते हैं उनको लेकर के चात्र krism करें यानिकी समस्या टो चली फार कर रही है सरकार तो लगातार बोल रही है कि हम घंसा से जो है बदलाव की ओर बढ़ रहे हैं और विकास कर रहे हैं उच्षाई अगनिवीर हो अगनि बिर की आप बता रहे हैं कि उसको लेकर और यह पहले जानना चाहूंगा इसके बारे में दूसरा चीज कैसा विकास की बात कर रहे हैं आप चांद पर जा रहे हैं गटर में 100 रुपे में कोई आदमी जान दे रहा हैं बहुत अध्भुत विकास कर रहे हैं आपके आपके देश में 121 देशों की सूची में बुखमरी में देश 107 नंबर पर आ जाता है और उसी दोरान इसी देश का एक आदमी दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे अमीर आदमी बन जाता है यह कौन सा विकास है एक तरफ दुनिया का दूसरे नंबर का अमीर आदमी भी इसी देश में है और स आप अपने विकास की परिभासा चेंज कर दीजिए डिवलप्मेंट की जब परिभासा है उसको बदल देजिए जूट है धोखा है फरेव है इस देश की जनता के साथ विकास के नाम पर आप कहते हैं कि जीटी पी बहुत बढ़ गया हुआ कि अपने कितना जनता के लिए कि जीटीप आपका वही मकान बन रहा है इतनी योजनाय ला दी गई है अभी कुछ दिनों जब मोर्भी में पुल गिटने गिरने की घटना होई जिसमें डेड़ सो लोगों के आसपास करीब लोग मरें परदान मंतिरी जे गए वहाँ पर होस्पिटल को छुपाया जा रहा था आपकी हालत ना मालूम पर सके उनके लिए तो सब जूट होगा वही जो एक बोलते हैं वही एक मात्र सच है पढ़ान मंतिरी की जिके मुह से निकली हुई बात सच है बाकि देश में जो लोग भुगत रहें जो लोग बुरी स्थितियों से गुजर रहें लोग मर रहें करो यह सब जूट है लोग सारी साजी से पुराने इस्तार कारों की है आप लोग नेता बनना चाहते हैं चात्र नहीं बनना है अगर सच बोलना नेता बनना है तो बता दीजिए सच बोलना अगर हम नेता बनने के बराबर रख दे रहें तो अगर कोई भी आदमी यहां पर सच पोलेगा उसको आप कह दीजी नेता है लोग परिशान हैं लोग हतो साहित है लोग समस्याओं से गुजर रहे हैं उन समस्याओं के लिए क्या लड़ना गलत है परिवार में जब छोटे भाई को कम बड़े भाई को ज्यादा मिल जाता है तो वहां भाई सवाल पूछ बैठता परिवार में एक डेस में जब हम ऑना जब भारत माता की जए का आदअ कि तो भारत माता की सारे बच्चे सारे भारत 국 toujours ही है आप किसगे लिए कर रहे घरीवो के सारा कह रहा है किוס गरिवो का बच्छ तरकारी स्कुल अभुर स्टा ब्राइब कर गरीवों के लोग ऐसे भूखे के मरें इतना कुछ कर रहे हैं महिलां के लिए प्रांगन से बोलते है'M देखे सरकार है इनकी मनमानी चल रही है आर्मी है पुलिस है सीबी आई है तो जब पावर में है तो इनके हिसाब से जो सही है वो करेंगे तो आप समीधान बदल दीजिए उससे क्या हो गया आपने समीधान में ऐसा दिया क्या क्या समीधान ना रहे हैं यह क्या कहेंगे जब हिंदू समुधाय की जब बात कर रहे हैं हिंदू धरम के लोग के बात कर रहे हैं तो यह कहेंगे कि हिंदू फैक्टरी का मालिक जो है और हिंदी फैक्टरी के जो मजदूर है पर हम अब बंद करें अब का मालिक हिं निन्तम मज़ूरी देश में सब को सारे ढूर को दे हम कि लिए बना रहे तो कई यह कि जितने सब बच्चे हैं बच्चा si में काम करने वाले मज़ूर का बच्च वेज़े सब किसे सर्कारी स्कूल में तो आप धरम कीजी हैें हैं सब्सक्राइब के लिए गरीब के लिए दूसरे कानौन क्यों नहीं एक भारत माता है एक हिंदु समुदाय है पूलिए की हिंदु समुदाय का सारा बच्चा चाहें वह पैसेνο वाले का और शरकारी स्कूल नहीं होगा कि जी संसे काम कर रहे हैं अगर दिन प्रध्रिक काम किया है सारी वार रातों के घटणां होती रहती है आप ने क्या कर लिया आप हाँ पुलिस का इस्तिमाल कर रहे हैं आप ढहरे ही आरों तो आके अपनी तरफ से सही आकड़े दे दे क्या है उनकी तरफ से सही आकड़े प्रधानमंत्री पर करना बैन है राशन दिया जा रहा है लोगों को कहाना दिया जा रहा है पांच कि लोग इंडिया की और सत जो हाइट है ना इंडिया में लोगों के कम हुई है यह क्या दरसाता है आप खाना ले मिल रहे हुए यह देश जो पूरी दुनिया को खाना खिलाने लाइक अना जुगाता है उँच देश में लोग भूक है यह शर्म की बात नहीं हो नहीं चाहिए आप गर्व कीजिए कि आप के सबसे ज़्याद फूट प्रोडूसिंग कंट्री में आते हैं आप पुरी दुनिया खाना खिलाने की अउकात रखते हैं और आप ही के देश में भूखे मरें शरम की बात है कोई भी परदार मंत्री वह शरम से डूप के मर जाना चीए मौर्भी में घटना हुई हपते भर पहले करोड रुपे दे कर किसी के प्राइवेट कंपनी को वह उसको मैंटेनेंस के लिए उसको पैसा दे दिया जाता है वहां पर यह बकायदा कहा गया कि सो लोग से ज्यादा इक पैसिटी नहीं है चेसो टिकट बिखते चार्सों लोग एक टाइम पर उस पूल में चड़ते यह तो क्रिमिनल लेगिजेंस है सो लोग का कैपेसिटी था लोगों की गलती बताई जा रही है टिकट किस ने दिया टिकट देने वाला जिम्मेदार है कि नहीं है और जब इनके अंडर हो रहा है अगर वह कंस्ट्रक्शन का काम सरकारी काम है करना चाहते थे मोधी जी को इसलिए बाग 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 टे जारे थे लोग ईसा बोला जा रहे है इसमें तो अब जो कह वे चिट बी उनका पड़ी उनका तो बागते मनवा नी तो मनवा लीजिए य। करने में तो महारत नहीं दीखता है उनका कुछ यह वो पुलते हैं गटर में गिर के मर जा रहा है आप बताईए क्या विकास है मतलब 15,000-20,000 का गटर साप करने वाला मशीन आता है वह आप नहीं लगा रहे हैं क्योंकि 100 रुपे में किसी आम आदमी के जान ज्यादा सच्ती है मशीन से तो मर्ज है 100 रुपे में 15,000 का मशीन को लगाएगा तो यह तो हमारा महान देश है इतना महान है कि 100 रुपे में आज आपके निसार नहीं हूआ है नहीं करने के जरूत ही इए दिखाता है कि आपके लिए एक आम एप सांस की जान की कीमत क्या है यह सीधा बेस्खर है यह ऐसे बेशरम लोग है कि हेल्थ मिनिस्टर कोरोना के टाइम में बयान देता है कि अक्सीजन की कमी से कोई आदमी नी मरा इसको क्या कहेंगे आप कि सब मतलब किसी का सपने में हो रहा था सारी घटना है लोग टैंक लेके अक्सीजन का सेलिंडर लेके इधर भाग रहे हैं कि कोई अपने रिख्षे लेके भाग रहा है यह वस्पिटल में मर रहे को यह सब हमारे दिमाग की पैदाइस था अब उनके नजरिये से तो यही है कि कोई मरा ही नहीं है तो उनका नजरिया माल लेते हैं वह तो जाके फिर पूछिए लोगों से लोगों क्या यह पुब्लिक में लोगों को आकर बत जनता जाएगी और एक और जो चीज है बार-बार कहा जा रहा है कि अगर जनता बदलाव नहीं चाहती तो 2022 में कैसे आगई यह हमारी संसदिय पढ़नाली की भी कुछ दिक्कते हैं पांच राज्यों के इलेक्शन के रिजल्ट है वो पांच राज्यों में के यूपी वी था बड़ा राज्य है अब बताईए आपकी वहां की जनता बदलाव चाहती थी या योगी को ही पुने इस्तापित करना चाहती थी उनके सीम के पोश्ट मैं आपसे पूछना चाहता अभी कुछ दिनों पहले वहीं पे बलातकार की घटना हूई हुई है यूपी में ही उन् neighborhood लगातार दो-तिन दिन वहां पे घटना की यह बलातकार की घटना के सामने आई है क्या किया उनronics ups त्यें परमिशन अलाओ नहीए यूपी वहां पर पर्मिशन भी नहीं दे सकते आ और रही बात की जनता बलाव चाहती थी कि नहीं, तो जनता बलाव चाहती थी, मातर 40% वोट मिला था बीजेपी को, 60% ने खिलाप में दिया वोट, उसके बावजूद बीजेपी की सरकार बन गई, तो यह तो संसद्य पर नाली जो संसद्य डाचा है, उस पे सवाल करने की ज चुनेंगे, बीजेपी को नहीं चुनेंगे, फिर भी सरकार बन गई उनकी, अब इस चीज को कैसे समझेंगे आप, 40% वोट पड़ा ना उनको, यानि 60% खिलाप में थे, तो कैसे उनके सरकार बन गई, मैं समझना चाहता हूँ, यानि लोगतंत्र नहीं है, आप बंद कीज लोगतंत्र, बताइए न, 60% लोगों ने खिलाप में वोट किया, आपके फिर भी बीजेपी की गवर्मेंट बन गई, 2019 में 37% वोट मिला बीजेपी को, यानि 63% खिलाप में था, फिर भी उनकी गवर्मेंट बन गई, आप इस बात को समझाईए, परलेमेंट्री डेमोक्रे काल कीजिए, आप कोई उसमें ये कह दे कि नहीं, मल्टी पार्टी सिस्टम है, ठीक है भाईया, कि बीजेपी के कैंडिडेट को किसी कंसिट्वेंट से मिल गया, 1000 वोट, उससे नीचे वाले को मिला, 998 उससे नीचे वाले को मिला, 900, इन सबका वोट मिला के जो जनता है, य आप किसकी सुनेंगे, वोटों में घपला नहीं, इवी एम नहीं, ये पढ़नाली में दिक्कत है, कि एक तरफ 1000 किसी को वोट मिल जा रहा है, क्योंकि उसको 1000 मिल गया, बागी को 998 उससे ठीक होगी पढ़नाली को, जनता को कानून मनाने का अधिकार दिया जाए, जनता कान चुना जनता ने, वो बिग गये बीजेपी के यहां तो, ये तो हमारा खराब चला गया, कैसा लोकतंत्र होना चाहिए, जनता के पावर होना चाहिए, अगर प्रतिनीदी मेरी बात नहीं कर रहा तो उसको बुला लिया, कि तुम नहीं हो, हमारे काम की नीतिया तुम नहीं बना रहे हो, ये होना चाहिए, जनसवाएं होनी चाहिए, जनसवा में जनता की संसद होनी चाहिए, जनता की संसद में बिल पास कीजी आप, लडएंगे इसके लिए कम से कम इसकी बाते तो हो, इसकी तो बाते भी नहीं हो रही है, जायतर पार्टी औरगनाईएशन इसी मे लड़े हुए हैं और कहते करप्षन दूर कर देंगे इस बेवस्ता में इस जो पारलेमेंटरी लोक तंत्र जो चल रहा है इसमें आप करप्षन खतम ही नहीं कर सकते हैं आप महराश्ट्रा में गौर्रमेंट चुनेंगे किसी दूसरे परफिर जनता के पास कौन सी पावर है बस व Akbar देने की और उस वोड़ से वह कुछ कानूON नहीं बना सकते हैं कानून मनाईगा आडांद मुझे नहीं मालूं जंता कितना होश्यार हो लेकिन जंता की बीच में ये बाते ले जाने की जरूत है कि जंता को कानून मनाने का अधिकार मिलना चाहिए तो ये देखिए ये तो हालात थे श्री लंका के जिस पर हमने बात की लेकिन आज जो देश के हालात है उस पर भी चर्चा होनी चाहिए तो जिस तरीके से लगातार देश को गुम्रा करके और उस दलित पिछडे लोगों के वोटों से जो राजनीती में आने वाले सत्ता में जो राजनीता है उसके बाद वो उन लोगों को क्यों भूल जाते हैं यही बात एक बहुत बड़ा अपने आप में सवाल है इसी के साथ देखते रही है जनित आवाज मेरे सेयोगी धर्मेंद के साथ में पूजा